Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइज़ आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ फुल umbrella plazo ki cutting और stitching बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को कहीं भी स्किप मत करना और वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। तो गाइज़ ये मेरे पास ढाई मीटर साटन फैब्रिक है और ये plajo रेडी होने के बाद थर्टी सिक्स इंच रहेगा। अगर आपकी लेंथ ज़्यादा है plajo की 36 इंच से ज़्यादा है तो आपको तीन से साढ़े तीन मीटर का फैब्रिक लेना पड़ेगा। अब देखिए हमने फैब्रिक को डबल फोल्ड किया है और किसी भी कॉर्नर से हमने इसको ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड कर लेना है इस तरह से। अब देखिए plajo कट करने के लिए हमें सिर्फ और सिर्फ तीन मेजरमेंट की ज़रूरत पड़ेगी और इन तीन मेजरमेंट से हम अपना plajo रेडी कर सकते हैं। तो तीन मेजरमेंट ये रहे। सबसे पहले हमारे plajo की जो लेंथ रहेगी वो रहेगी, तो वो नोट कर लेना है। और इसके बाद हमने अपने हिप का राउंड ले लेना है, तो यहाँ पर हमारे हिप का राउंड है फोर्टी इंच। और उसके बाद हमारे कमर की राउंड पड़ेगी, ज़रूरत पड़ेगी, जिसका मेजरमेंट है थर्टी फाइव इंच। तो कमर हम लास्टिक लगाने में यूज़ करते हैं कमर का मेजरमेंट। इसके बाद अब मैं आपको कट करना बताऊंगी। तो देखिए हमारे हिप हैं फोर्टी इंच, तो यहाँ पर हमने फोर्टी को फोर से डिवाइड कर लेना है। उसके बाद हमने उसमें तीन इंच ऐड करने हैं। फोर्टी को हमने फोर से डिवाइड किया जो हो गया टेन इंच। अब हमने इसमें तीन इंच प्लस करना है जो हो गया थर्टी इंच। तो थर्टीन इंच को हमने इस तरह से रख लेना है और यहाँ पर मार्क कर देना है। अब इस साइड से हमने इसकी लेंथ लेनी है, तो जो लगभग सेवनटीन इंच आई है, तो अब हमने इंच टेप को ऊपर कॉर्नर पे रखकर सेवनटीन इंच की गोलाई पर कर्व शेप में मार्क कर देना है। तो यहाँ पर हमारा कमर का मेजरमेंट आ जाएगा इस तरह से। और इन सभी मार्क को हम आपस में इस तरह से डार्क कर लेंगे, एक बार चेक भी कर लेंगे। तो ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट है थर्टीन इंच। इसके बाद हम अपने plajo की लेंथ चेक करेंगे। तो देखिए नीचे साइड से मैंने थर्टीन इंच रखा है और ऊपर कमर की साइड जितना भी इंच टेप निकला है लगभग चार इंच, तो वो मैंने ऊपर को निकाल दिया है। यहाँ पर हमने बेल्ट डालेंगे, तो कॉर्नर पे हमने इंच टेप को रखना है और जितना भी हमारा लेंथ आता है थर्टी सिक्स इंच पर यहाँ पर मार्क करते रहना है। और जिस तरह से हमने कमर की कर्व बनाया था इसी तरह से नीचे का घेरा भी हम मार्क करते जाएंगे आगे की तरफ। तो फ्रेंड जैसे हम अम्ब्रेला कुर्ती के लिए घेरा कट करते हैं, सेम ये बिल्कुल हमने उसी तरह से कट किया है, बस हमने इसमें आसन बनाना है तो ये हमारा plajo बन जाएगा। अब सभी मार्किंग को हम डार्क कर लेंगे इस तरह से। अब आप देख सकते हैं इस साइड में हमारा ऊपर वाला दो लेयर फैब्रिक कम है, तो यहाँ पर हमने जॉइंट डालना है।
तो ये हमारा प्लाजो है और यहाँ से ये जो हमारा फैब्रिक बचेगा, यहाँ से बेल्ट बनेगी और बचे हुए फैब्रिक से यहाँ जॉइंट आ जाएगा। तो जो मार्किंग की है हमने पहले उस पर कट कर लेते हैं, बाद में हम जो प्लाजो का खर्च है वो निकालेंगे। यानी जितना फैब्रिक बचा है हम बेल्ट में और यहाँ जॉइंट में यूज़ करेंगे। तो देखिए किनारे वाली साइड को मैंने किनारे वाली साइड पे इस तरह से रखा है और यहाँ से मैं पिन से सेट कर लूँगी क्योंकि काफ़ी ये फैब्रिक वेवी होता है। अब इसके बाद इसको हम इस तरह से आगे की तरफ, यानी जिधर कट है हमारा प्लाजो का, वहाँ पर टर्न करके और इसके बराबर हमने नीचे वाला फैब्रिक कट कर लेना है। तो इस तरह से हमारा परफेक्ट जॉइंट आ जाएगा नीचे की साइड में प्लाजो का। अब आप देख सकते हैं ये हमारे जॉइंट कुछ इस तरह से हैं। तो इनको हमने इसी तरह से दो लेयर में एज इट इज़ जॉइंट कर लेने हैं। इसके बाद जो हमारा फैब्रिक अभी भी बचा हुआ है उसको हमने यहाँ पर बेल्ट के लिए यूज़ करना है। तो बेल्ट हमें रेडी चार इंच चाहिए, तो वो हमने इसको लगभग साढ़े छः या सात इंच पर कट कर लेना है। तो इस तरह से देखिए हमने ये बेल्ट कट कर ली है। ऊपर से नेफे की साइड में हम दो इंच यूज़ करेंगे इलास्टिक डालते में और हाफ इंच हम इसको इससे जॉइंट करते में यूज़ करेंगे। तो ये चार इंच पर हमारी बेल्ट तैयार हो जाएगी। इसके बाद हम अपना आसन कट करेंगे। तो देखिए आसन कट करने के लिए हमारी चार इंच की रेडी जो बेल्ट है अभी ये साढ़े छः इंच पर हमने कट की है और ढाई इंच इसमें से खर्च हो जाएगा, तो ये हमारी चार इंच बचेगी। तो हमने यहाँ से ऊपर की तरफ चार इंच निकालना है और आसन की लेंथ लेनी है। तो गाइज़ आसन की लेंथ भी थर्टीन इंच आएगी, जो हमने हिप का राउंड लिया था वही। अब इसके बाद अंदर की तरफ यहाँ से हम मार्क करेंगे लगभग ढाई इंच पर। अब इस मार्क को हमने इंच टेप रखकर यहाँ इस कोने से मिला देना है इस तरह से, और इसके अंदर हल्की सी गोलाई देते हुए मार्क करेंगे और इसी मार्किंग पर हम कटिंग भी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो में कोई ऐसी बात जो मैं आपको अच्छे से नहीं समझा पा रही हूँ, आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, जहाँ पर मैं आपको अच्छे से रिप्लाई करूँगी। तो देखिए आसन हमारा कट हो चुका है और ये बेल्ट हमारी कुछ इस तरह से आ जाएगी और ये हमारा नेफा फोल्ड हो जाएगा। इसके बाद अब हमने जो जॉइंट कट किए हैं नीचे घेरे के लिए, वो जॉइंट कैसे करने हैं वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो देखिए यहाँ ये कुछ इस तरह से है, किनारे वाली साइड को हमने इस तरह से रखना है और जो हमारा राइट फैब्रिक है, जो राइट साइड है फैब्रिक की, उसको अंदर की तरफ करते हुए इस तरह से जॉइंट आ जाएंगे सिंपली।
इस तरह से। और ये इसकी हमारी रॉन्ग साइड है, ये देख सकते हैं जॉइंट की, इस तरह से। इसके बाद हमारा इसी साइड का जो आसन है वो भी हमने दोनों को मिलाकर सिल लिया है। अभी ये वाला आसन हमने सिला नहीं है क्योंकि हमने बेल्ट जॉइन करनी है एक साइड से, तो एक साइड से हमने आसन को नहीं सिला। इसके बाद जो हमारी बेल्ट है उसमें हम इस सिरे से लगाएंगे, जो ये वाली साइड है यहाँ से हमने बेल्ट रखनी है। तो गाइस बेल्ट में थोड़ा हमने जॉइंट भी डाला है क्योंकि फैब्रिक हमारा उतने हिसाब से नहीं बचा है। तो सिंपली बेल्ट बेल्ट को हमने इस तरह से रखते जाना है और हाफ इंच के मार्जिन देते हुए इसको सिलते जाना है इस तरह से। और जो हमारे प्लाजो वाला फैब्रिक है उसको बिल्कुल भी खींचना नहीं है अपनी तरफ, हल्के हाथों से हमने इसको सिलना है। और जो एक्स्ट्रा पट्टी है हम यहाँ से बाद में कट कर देंगे। तो गाइज़ इस तरह से देखिए हमारी बेल्ट जॉइंट हो चुकी है, ये देख सकते हैं आप। और जो ये वाली साइड का आसन था हमने ये भी जॉइंट कर दिया है। इसके बाद अब देखिए इसके बाद क्या करना है, हमने ये वाले आसन को हमने आमने सामने रखना है एक दूसरे के, और जो इसकी इनर लेग वाली फिटिंग होती है वो लगा लेनी है ये वाली। तो इस साइड से हम ये वाली फिटिंग लगा लेंगे। इसके बाद जो हमारा बॉटम है अम्ब्रेला का, तो उसको हमने फोल्ड कैसे करना है, तो ये प्रॉब्लम बिगनर्स में बहुत आती है। अक्सर जो अम्ब्रेला की कटिंग होती है बिगनर्स फिनिशिंग के साथ उसको फोल्ड नहीं कर पाते। आप चाहे तो यहाँ पर पीको भी कर सकते हैं, बट जिनको ये फोल्ड करने में प्रॉब्लम आती है तो मैं उनके लिए ये दिखा देती हूँ कि कैसे करना है। तो गाइज़ यहाँ पर जो हमने मार्जिन लेना है फोल्ड करने का, वो बहुत हल्का सा लेना है, यानी क्वार्टर इंच से भी कम ही हमने इसका मार्जिन लेना है अंदर फोल्ड करते हुए, और बिल्कुल बारीकी से हमने इसको फोल्ड इस तरह से करना है। और पीछे साइड से फैब्रिक को हमने इस तरह से गोलाई करते हुए पीछे ले जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा नीचे का घेरा फोल्ड हो रहा है उसमें कोई बल नहीं आ रहा है और बिल्कुल आयरन के बाद बिल्कुल अच्छे से सेट भी हो जाता है। देखिए इस तरह से अभी भी हमारा बिना आयरन के भी काफ़ी सेट है नीचे का घेरा। तो फ्रेंड्स नीचे से घेरा फोल्ड करने के बाद जो हमारी बेल्ट वाला फैब्रिक है उसको भी हमने सिंगल फोल्ड कर दिया है। अब हम इसमें लास्टिक डालेंगे। तो लास्टिक डालने का मेजरमेंट मैं आपको बता देती हूँ। हमारी जितनी भी कमर है उसमें से हमने सिक्स इंच माइनस करना है। तो यहाँ पर हमारी थर्टी सिक्स इंच कमर है इस प्लाजो की, इसमें से हमने छः इंच माइनस करना है तो थर्टी इंच आया। अब हम थर्टी इंच की ये पूरी लास्टिक ले लेंगे इस तरह से। इसके बाद लास्टिक के दोनों सिरों को हम एक दूसरे के ऊपर इस तरह से चढ़ा के रखेंगे लगभग हाफ इंच, और यहाँ पर दो से चार स्टिच हम अच्छे से लगाकर इसको लॉक कर लेंगे। तो ये हमारी लास्टिक हो गई है लॉक। अब इसको हमने यहाँ पर रखना है। देखिए फैब्रिक को ऊपर थोड़ा सा निकालना है और यहाँ से इसको हमने फोल्ड कर देना है इस तरह से। इतना फैब्रिक हमने आगे की तरफ रखना है और जो फैब्रिक हमने आगे की तरफ रखा है उसी पर हमने सिलाई लगानी है।
यहाँ पर हमने सिर्फ यही बात ध्यान में रखनी है कि जब हम फैब्रिक पलटते हैं तो थोड़ा सा हम आगे को निकालते हुए फैब्रिक को पलटेंगे ताकि जो सिलाई है वो हमारी इलास्टिक पे नहीं लग जाए, सिर्फ हमने फैब्रिक पर लगानी है। तो ये हमारी इलास्टिक लगकर कंप्लीट हो गई है, आप देख सकते हैं। अब इसको अच्छी तरह से खींचेंगे और सभी गैदर्स इक्वल करेंगे। अब मशीन को हमने इसके सेंटर में रखना है और स्टिच को बड़ा रखना है मशीन की चाल को, और इलास्टिक खींचते हुए हमने इसके बीचों बीच एक स्टिच लगानी है, यानी पीछे से भी इलास्टिक खींचेंगे और आगे से भी, और इस तरह से फैब्रिक को इलास्टिक के बराबर करते हुए, यानी जो गैदर्स हैं उनको बराबर करते हुए इसको कंप्लीट कर देंगे। तो गाइज़ इस तरह से हमारी इलास्टिक लग के प्लाजो तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। और इसमें कितना फ्लेयर है। और ये प्लाजो सिर्फ हमने ढाई मीटर में बनाया है। हालांकि इस प्लाजो की लेंथ 36 इंच है। अगर आपका प्लाजो की लेंथ 36 इंच से ऊपर है, यानी 37, 38, 39, तो आपको तीन मीटर फैब्रिक लेना पड़ेगा। लेकिन आपकी लेंथ 40 से ऊपर है तो आपको साढ़े तीन मीटर फैब्रिक लेना पड़ेगा।